नमस्कार दोस्तों, आज हम नाउन की श्रृंखला में आगे बढ़ते हुए हम एक और वीडियो जो कि प्रैक्टिस के ऊपर निर्भर करेगा, जिससे अपन जितनी ज़्यादा नाउन की प्रैक्टिस कर सकते हैं उतनी ज़्यादा करने की कोशिश करेंगे। और मैं जितना एफर्ट लगा सकता हूँ मैं उतना एफर्ट लगाने की कोशिश करूँगा, जिससे जो आपका कंसेप्ट है वो आपका कंसेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए। जैसा कि हम लास्ट वीडियो में हमने देखा था noun के वीडियो में कि noun की पहचान एक साधारण मेथड के तौर पर अपन कैसे करते हैं। एक अपन ने मेथड यूज किया था, तुम्हारा पेन तुम्हारी बुक। आज हम इस प्रैक्टिस वीडियो के अंदर उस मेथड का ज़्यादा से ज़्यादा यूज करके मैं आपका सारा जितना भी डाउट है वो सारा क्लियर करने की कोशिश करूँगा और आपको कभी भी किसी भी प्रकार से noun की पहचान करने में दिक्कत नहीं होगी। अब अपन ज़्यादा देर किए हुए नेक्स्ट अपन इस प्रैक्टिस स्टार्ट करते हैं। सा-, आपके सामने स्लाइड पे एक छोटा, छोटी सी प्रतिलिपि बनी हुई है, उसके अंदर अपन अपने बॉडी पार्ट्स के नेम, नेम है। जैसा कि अपनी डेफिनेशन होती है noun की, noun की डेफिनेशन होती है किसी पर्सन, प्लेस, थिंग्स आदि के नाम को क्या बोलते हैं, noun बोलते हैं। अब यहाँ पे हम देखो तुम्हारा पेन तुम्हारी बुक्स के साथ कैसे हम बॉडी पार्ट्स के नेम को मैच करके उनको noun सिद्ध करेंगे। देखिए आप जहाँ जिस क्षेत्र के अंदर जहाँ भी इनका यूज करोगे वहाँ पर ये noun कहलाएंगे। कैसे, देखिए अपन अपनी डेफिनेशन को यूज करते हुए तुम्हारा पेन तुम्हारी बुक से कैसे मैच करते हैं, जैसे अपन यूज करने की कोशिश करते हैं। देखिए अब अपना मेथड है तुम्हारा पेन तुम्हारी बुक, जैसे तुम्हारा पेन तुम्हारी बुक तुम्हारी वॉट, जिस भी वर्ड को हम चेक करेंगे उसके आगे अपन, मैं लास्ट वीडियो में पहले भी बता चुका हूँ कि उसके आगे जाके अपन क्या, किसका, अगर noun की पहचान करनी है तो वाट का जवाब मांगेंगे, अगर एडजेक्टिव की पहचान करनी हो तो हाउ का जवाब मांगेंगे, अगर noun रहेगा तो किसका जवाब देगा, वाट का। कैसे, देखिए अपना यूज करते हैं आज। तुम्हारा पेन तुम्हारी बुक तुम्हारी वॉट, तुम्हारी नेक होती है कि नहीं होती, तुम्हारी नेक। इसका मतलब ये हुआ कि नेक यहाँ पे क्या है, noun है। जैसे ही नेक्स्ट देखिए, तुम्हारा पेन तुम्हारी बुक तुम्हारी वॉट, तुम्हारी एल्बो होती है कि नहीं होती, तुम्हारी एल्बो हमारी एल्बो होती है, तो एल्बो भी यहाँ पे क्या है, noun है। तुम्हारा पेन तुम्हारी बुक तुम्हारा चेस्ट, बताओ तुम्हारा चेस्ट होता है कि नहीं होता, तो ये चेस्ट भी क्या है, noun है। अब फिर देखिए अपन फिंगर को चेक करते हैं, फिंगर के सामने जाके अपन वाट का जवाब मांगेंगे। तुम्हारा पेन तुम्हारी बुक तुम्हारी वॉट फिंगर, इसका मतलब फिंगर भी क्या है, noun है। ऐसे ही तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट, नी, इसका मतलब ये क्या है, घुटना भी क्या होता है, एक noun होता है। अभी अपन देखिए, अब ये खुद जो एक पर्सन की इमेज लगी हुई है, इसके अंदर अपन इस पर्सन को भी तो चेक कर सकते हैं कि ये noun है कि नहीं है। देखिए, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट, तुम्हारा वॉट पर्सन, तुम्हारा आदमी, हमारा आदमी होता है। ऐसे देखो अपन साधारण बेसिक कंसेप्ट के साथ noun की पहचान आसानी से कर सकते हैं और हमें कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगी इसके अंदर। आप अगर धीरे धीरे, आपको पता भी नहीं चलेगा आप धीरे धीरे कैसे noun की पहचान कर पा रहे हो। और आप दैनिक जीवन में जिन वस्तुओं का यूज करते हो, जहाँ पे आप रहते हो, जिन पर्सन्स के साथ रहते हो, जिस स्थान पर आप रहते हो, हर जगह वहाँ पे जो भी आपको दिखेगा वो सब क्या है, noun है। क्योंकि ए पर्सन, प्लेस, थिंग या फिर मटेरियल सब किसकी कैटेगरी में आते हैं, noun की कैटेगरी में आते हैं। अब जैसे अपन आजकल कुछ डिजिटल इंस्ट्रूमेंट्स यूज करते हैं, उन डिजिटल इंस्ट्रूमेंट्स को भी तो अपन चेक कर सकते हैं कि वो noun है कि नहीं है। देखो कैसे चेक करेंगे, इसका भी थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लेते हैं। जैसे जितनी अपन, किसी ने बोला है practice makes a man perfect, अपन जितनी प्रैक्टिस करते जाएंगे अपन इस क्षेत्र में उतने ही परफेक्ट होते जाएंगे। और इतनी ज़्यादा प्रैक्टिस करवाऊंगा मैं आने वाले पाँच सात दस वीडियो के माध्यम से कि आप कभी noun को भूल ही नहीं पाओगे। noun आप, आपको noun की प्रॉब्लम जितनी भी आज से आज तक की जो noun की प्रॉब्लम थी वो कभी दिक्कत नहीं आएगी। देखिए नेक्स्ट अपन पढ़ते हैं, जैसे मॉनिटर को चेक करते हैं। एक बार फिर बताता हूँ कि अपन noun की पहचान किससे करेंगे, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक से। जैसे अभी देखिए, और उससे वाट का जवाब मांगेंगे, जो भी वाट का जवाब देगा वो noun और हाउ का जवाब देगा वो एडजेक्टिव। अब वाट का जवाब कैसे मांगेंगे, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट, बताओ मॉनिटर होता है कि नहीं होता, तो यहाँ पे मॉनिटर क्या है, noun है। ऐसे ही तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट, बताओ स्कैनर होता है कि नहीं होता, तो स्कैनर भी क्या है, noun है। ऐसे ही तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट, बताओ सीडी होती है कि नहीं होती, तो यहाँ पे सीडी भी क्या है, noun है। ऐसे ही तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट, तुम्हारा लैपटॉप होता है कि नहीं होता। और अपन ये तो यूज भी करते हैं कि भाई साहब तुम्हारा लैपटॉप दे दीजिए थोड़ी देर, जिसके पास थोड़ा सा मैं भी मेरा इसमें थोड़ा सा काम कर लूँ। ऐसे लैपटॉप, तुम्हारा लैपटॉप, हमारा लैपटॉप, तुम्हारा भाई, हमारा भाई, तुम्हारी सिस्टर, हमारी सिस्टर्स, ये सब क्या है, noun से। ऐसे देखिए नेक्स्ट देखिए इसी श्रृंखला के अंदर तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट, तुम्हारा वेबकैम, तो वेबकैम भी क्या हो जाएगा, noun हो जाएगा। ऐसे ही अपन इसकी दोस्तों अगर जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करते जाएंगे तो हमें ये इसकी आदत पड़ जाएगी, एक आदत मात्र हो जाएगी और हमें कभी भी किसी प्रकार की दिक्कत नहीं। अब जैसे अपन ने इंस्ट्रूमेंट्स को चेक किया था, इसी श्रृंखला के अंदर हम आगे कुछ जानवर्स के नाम लिखे हुए एनिमल्स नेम है, उनको भी चेक करते हैं, देखो कि वो noun होते हैं कि नहीं होते हैं, क्योंकि ये भी तो एक लिविंग थिंग्स है। देखिए, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा what, frog होता है कि नहीं होता? ऐसे ही तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा what, octopus, तो ये ऑक्टोपस भी क्या हो जाएगा? noun भी हो जाएगा। ऐसे ही तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा what, eagle, तो ये ईगल भी क्या है? noun है। ऐसे ही तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा what, dolphin, तो ये डॉल्फिन भी क्या है? noun है। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा what, penguin, ये पेंगुइन भी क्या है? noun है। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा what, तो तुम्हारा जेब्रा, तो ये जेब्रा भी क्या है? noun है। तुम्हारा what, तुम्हारा तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा what, gorilla, तो गोरिल्ला भी क्या है? noun है। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा what, पांडा, तो ये पांडा भी क्या है? noun है। अब देखिए, इसका सबसे ज़्यादा बेनिफिट जो बेनिफिट है वो बच्चों को भी मिल सकता है, क्योंकि बच्चों का माइंड होता है वो ज़्यादा प्रतिलिपिज, चित्र को ज़्यादा पढ़ता है। आप देखते भी होंगे बच्चों की क्लास के के अंदर वर्ड्स कम मिलेंगे आपको और प्रतिलिपि ज़्यादा मिलेगी। तो ऐसा क्यों? क्योंकि बच्चों का माइंड होता है वो प्रतिलिपि को ज़्यादा पढ़ता है। इस वजह से क्या है, वो जो प्रतिलिपि होती है वो बच्चों के माइंड में सेट हो जाती है और उसको लंबा याद रखने में मदद करती है। तो ये क्लास कॉम्पिटिटिव क्लास के लिए भी और बच्चों के लिए भी उतना ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है जितना कॉम्पिटिटिव क्लासेज के लिए है, और कभी दिक्कत नहीं आएगी। इन्हीं बेसिक मेथड से एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आते हैं। देखिए अपन थोड़ा आगे और बढ़ते हैं। जैसे तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा what, shorts, बोलते हैं कि नहीं बोलते? तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी what, sandals, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा what, coat, तो ये कोट भी क्या है? noun है। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी हैट, तो ये तुम्हारी हैट भी क्या है? noun है। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा what, track suit, तो ट्रैक सूट भी क्या हो जाएगा? noun हो जाएगा। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी what, slippers, तो यहाँ स्लीपर्स भी क्या हो जाएगा? noun हो जाएगा। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा what, socks, तो यहाँ सॉक्स भी क्या हो जाएगा? noun हो जाएगा। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा what, पायजामा, तो पायजामा भी क्या हो जाएगा? यहाँ से noun हो जाएगा। और इस वीडियो से आपको एक सबसे बड़ा बेनिफिट ये होने वाला है, अपन दैनिक जीवन में जिन वस्तुओं का यूज अपन करते हैं उनकी मीनिंग्स भी अपन को क्या हो जाएगी, याद होती चली जाएगी और आपको पता तक भी नहीं चलेगा। इसीलिए आप इसकी मोर प्रैक्टिस कीजिए। अपन जैसे जैसे वीडियो आगे बढ़ेगा उसमें आगे अभी प्रतिलिपि से कर रहे हैं, चेक कर रहे हैं, फिर अपन साधारण वर्ड्स को लेंगे जो ओकेजनली एग्जाम्स के अंदर पूछे जाते हैं, उनका यूज़ होता है, वो वर्ड्स की भी प्रैक्टिस करेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा प्रीवियस ईयर्स के अंदर एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन को मैं प्रैक्टिस करवाने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा। देखिए नेक्स्ट देखिए, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट, कुकुम्बर, इसका भी यूज करते हैं कि नहीं करते? तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट, पेपर्स, ये पेपर्स का भी यूज करते हैं। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट, मेलन, तो मेलन भी क्या हो जाएगा? नाउन। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट, पीस, तो पीस भी यहाँ पे क्या हो जाएगा? नाउन। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट, लेमन, तो लेमन भी क्या हो जाएगा? नाउन। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट, ग्रेप्स, तो ग्रेप्स भी क्या हो जाएगा? नाउन। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट, पाइनएप्पल, तो पाइनएप्पल भी क्या हो जाएगा? नाउन। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट, वाटरमेलन, तो वाटरमेलन भी क्या हो जाएगा? नाउन हो जाएगा। ऐसे ही हमने देखो फ्रूट्स नेम देखे, एनिमल्स नेम देखे, अपने जो ड्रेसेज हैं उन ड्रेसेज के कोड्स को देखा, सब देखो आसानी से नाउन सिद्ध होते जा रहे हैं। अब देखिए अपन थोड़ा प्रैक्टिस करते हैं, इनका कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंदर बहुत ज़्यादा महत्व है, क्योंकि यहाँ से डायरेक्ट मीनिंग उठ के आती है और अपन को समझने में थोड़ा सा मिस्टेक हो जाता है। क्योंकि अब ऐसे तो है नहीं कि आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंदर सीधा ये पूछेगा कि ये बताइए noun है कि नहीं, नहीं, लेकिन अपन को पता है, अपन ने जो noun की क्लास पढ़ी थी, जो लास्ट वीडियो में देखा था कि noun का यूज सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट की जगह होता है। फिर अपन को इसके साथ में सिंगुलर है तो सिंगुलर वर्ब और प्लूरल है तो प्लूरल वर्ब का यूज करना होता है। लेकिन इनकी पोजीशन मैं एक बार फिर बता रहा हूँ कि इनकी पोजीशन केवल या तो सब्जेक्ट की जगह मिलेगी या फिर ऑब्जेक्ट की जगह मिलेगी, क्योंकि noun का यूज सब्जेक्ट अथवा ऑब्जेक्ट की जगह ही होता है। अगर ये ट्रांजिटिव वर्ब के बाद में इनका यूज होता है तो ये ऑब्जेक्ट बन जाते हैं, और प्रीपोजिशन के बाद अगर इनका यूज होता है तो भी ऑब्जेक्ट बन जाते हैं। अगर सेंटेंस के स्टार्टिंग में इनका यूज अगर हेल्पिंग वर्ब से पहले होता है तो क्या बन जाते हैं? noun बन जाते हैं, noun बनते हैं और सब्जेक्ट बन जाते हैं। देखिए अब नेक्स्ट अपन प्रैक्टिस करते हैं। जैसे एक वर्ड लिखा हुआ इसके अंदर, फर्स्ट वर्ड है पीपल। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट, पीपल। बताओ तुम्हारे लोग होते हैं कि नहीं होते? तुम्हारा लोग, तुम्हारे लोग, हमारे लोग होते हैं कि नहीं बोलते? अपन इसका दैनिक जीवन में बहुत ज़्यादा यूज भी करते हैं। तुम्हारे लोग, हमारे लोग होते हैं कि नहीं होते? तो ये क्या है? ये पीपल यहाँ पे क्या बन जाएगा? noun बन जाएगा। ऐसे ही तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट हिस्ट्री, तुम्हारा इतिहास। तुम्हारा इतिहास ऐसा है, हमारा इतिहास ऐसा है, राजा महाराजों का इतिहास ऐसा था। तो तुम्हारा इतिहास, हमारा इतिहास अपन यूज करते हैं। तो इतिहास यहाँ हिस्ट्री भी क्या है, नाउन है। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट वे, तुम्हारा, तुम्हारा वे बोले तो रास्ता, तुम्हारा रास्ता कैसा है। तो ये वे यहाँ पे क्या बन जाएगा, रास्ता। अब नेक्स्ट देखिए, ये भी क्या हो जाएगा, नाउन हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट आर्ट बोले तो कला, जिसे कला का क्षेत्र होता है, ये कला भी यहाँ पे क्या बन जाएगी, नाउन बनेगा। कला के क्षेत्र में योगदान, तो तुम्हारी कला हमारी कला होती है कि नहीं है, होती है। देखिए ये भी क्या बन जाएगा, नाउन। अब अपन ज़्यादा टाइम लिए बगैर थोड़ा जल्दी से इनका प्रैक्टिस कर लेते हैं। देखिए, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट मनी, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट वर्ल्ड, ये भी नाउन है। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट इंफॉर्मेशन, सूचना, तो तुम्हारी सूचना भी क्या हुआ, नाउन हुआ। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट मैप, तो मैप भी क्या हो जाएगा, नाउन हो जाएगा। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट फैमिली, तो फैमिली भी क्या हो जाएगा, नाउन हो जाएगा। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट गवर्नमेंट, तो गवर्नमेंट भी क्या हो जाएगा, नाउन हो जाएगा। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट हेल्थ, तो हेल्थ भी क्या हो जाएगा यहाँ पे, नाउन हो जाएगा। और पूछते भी हैं तुम्हारी हेल्थ बोले तो तबीयत कैसी है। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक का यूज करते, अपन बचपन से इन वर्ड्स का यूज करते आ रहे हैं, सिर्फ अपनी पहचानने की देरी है। आज हम इस कंसेप्ट के माध्यम से इनको अच्छे से पहचान लेंगे तो कभी अपन को लाइफ में नाउन की दिक्कत नहीं आएगी। और आप इसका सबसे बड़ा बेनिफिट यह है कि बच्चे भी समझ सकते हैं, क्योंकि एकदम साधारण लैंग्वेज है। और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में चाहे आप आर एस आई एस तक भी देखोगे तो ये छोटे छोटे वर्ड्स हैं, इन्हीं का यूज होता है। और उन्हीं में अपना कंसेप्ट अगर सही ढंग से क्लियर नहीं होता है तो अपन को क्या होती है, उसमें दिक्कत होती है। तो नेक्स्ट, और ये कंसेप्ट ऐसा है, आप इसको सीख के खुद भी बच्चों को आराम से बता सकते हो और पढ़ा सकते हो। नेक्स्ट देखिए, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट सिस्टम, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट कंप्यूटर, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट मीट। तो इसका मतलब क्या है, ये सब क्या है, नाउन। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट ईयर, साल, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट थैंक्स, धन्यवाद, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट म्यूजिक, तो यहाँ पे म्यूजिक भी क्या हो जाएगा, नाउन हो जाएगा। तुम्हारा म्यूजिक, हमारा म्यूजिक अपन सुनते भी हैं, सुनते हैं कि नहीं सुनते, तो म्यूजिक तुम्हारा, तुमको कौन सा म्यूजिक पसंद है वो लगाइए, तो तुम्हारा म्यूजिक। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट पर्सन, ऑलरेडी अपन इस पर्सन का यूज कर भी चुके हैं, ऑलरेडी भी इस पर्सन का यूज अपन कर चुके हैं। जैसे अपन ने जब बॉडी पार्ट्स वाले स्लाइड्स के अंदर अपने देखा था। अब देखिए, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट, रीडिंग। अब देखिए आप ये रीडिंग देखिए, ये रीडिंग न तो कोई व्यक्ति है, न ही कोई स्थान है, न ही कोई प्लेस है और न ही कोई थिंग्स है, लेकिन फिर भी देखिए ये noun है। और देखिए रीड, अगर रीड आता है, मैंने जो वर्ब की स्लाइड पढ़ाई थी उसके अंदर देखो रीड में, रीड एक वर्ड ऐसा है, मैंने इस जो वर्ब की स्लाइड पढ़ाई बताई थी उसमें बताया था कि जब भी कोई वर्ड अगर आईएनजी या ईडी में से किसी का यूज कर लेता है तो क्या बन जाता है, वर्ब बन जाता है। अब देखिए रीड में बताओ आईएनजी लगी हुई है कि नहीं, रीड में आईएनजी साथ में अटैच है। अब ये रीड में आईएनजी लगा हुआ है तो आपके हिसाब से आपके माइंड में तो ये डाउट आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए दोस्तों कि ये तो वर्ब होना चाहिए। लेकिन अगर अपन को किसी वर्ब को अगर noun बनाना हो तो उसकी दो फॉर्म का अपन यूज करते हैं, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी, इसको जिरंड बोलेंगे, और एक टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वो क्या होता है, इन्फिनेटिव होता है। जैसे ही अपन, जैसे ही अपन लास्ट जब आगे जैसे जैसे बढ़ते जाएंगे तो इन्फिनेटिव और जिरंड आएगा, उस टाइम पे मैं आपको ये कंसेप्ट और भी अच्छे से क्लियर करवाऊंगा। नेक्स्ट देखिए, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट, डेटा होता है कि नहीं होता है बताइए, होता है, तो ये डेटा भी क्या हो जाएगा, noun हो जाएगा। अब नेक्स्ट देखिए, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट, फूड होता है कि नहीं होता, होता है, तो ये फूड भी यहाँ पे क्या हो जाएगा, noun हो जाएगा। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट, अंडरस्टैंडिंग, बताओ अंडरस्टैंडिंग भी noun हो जाएगी नहीं हो जाएगी, तुम्हारी समझ। वैसे देखो अंडरस्टैंड एक वर्ब भी होती है जिसके अंदर देखो, और उसकी पहचान का अपन को कैसे पता चला, देखिए अंडरस्टैंड में लास्ट में देखिए, लास्ट में बताओ आईएनजी लगा हुआ है कि नहीं लगा हुआ, तो जिस भी वर्ड्स के अंदर में आईएनजी और ईडी लग जाता है तो वो क्या बन जाता है, मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। लेकिन ये तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट, ये अंडरस्टैंडिंग बन रहा है, तो अंडरस्टैंडिंग एक ही वर्ड वर्ब भी हो सकता है और noun भी हो सकता है, वो डिपेंड करेगा अपन इसका यूज कहाँ पे कर रहे हैं। अब देखिए, वैसे आप अगर पर्सन, प्लेस, थिंक उस डेफिनेशन पे जाओगे तो आप अंडरस्टैंडिंग को noun पहचानने में आपको दिक्कत होगी, लेकिन तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, इस कंसेप्ट से आप करोगे तो बिल्कुल कभी भी आपको कोई डाउट नहीं आएगा। अब नेक्स्ट देखिए, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट, बताओ थ्योरी होती है कि नहीं होती। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट, लो, बताओ तुम्हारा कानून हमारा कानून होता है कि नहीं होता। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट, बर्ड, बर्ड बोले तो पक्षी, तो तुम्हारा पक्षी हमारा पक्षी होता है कि नहीं होता, तो ये भी क्या होगा, noun. तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट, लिटरेचर, तो यहाँ लिटरेचर भी क्या हो जाएगा, noun. तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट, प्रॉब्लम, तो बताओ तुम्हारी प्रॉब्लम हमारी प्रॉब्लम, तुम्हारी समस्या हमारी समस्या होती है कि नहीं होती। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट, सॉफ्टवेयर, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट कंट्रोल, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट नॉलेज. तो ये नॉलेज भी यहाँ पे क्या हो जाएगा? noun. और वैसे देख लीजिए नॉलेज न तो कोई पर्सन है, नहीं कोई प्लेस है, नहीं कोई थिंक है, लेकिन फिर भी क्या होता है? noun होता है। और ये डाउट देखिए यहाँ से बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। नेक्स्ट देखिए, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट पावर. तो यहाँ पे पावर भी क्या है? noun है। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट एबिलिटी. तो यहाँ पे एबिलिटी भी क्या है? noun है। अब वैसे आपको पता चल रहा होगा कि एबिलिटी भी न तो कोई पर्सन है, न ही कोई प्लेस है, न ही कोई थिंक है, तो फिर भी बताओ एबिलिटी noun है कि नहीं है? तो किस कंसेप्ट से? तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, सिर्फ दो एक लाइन याद रखनी है, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक। जिस भी वर्ड को आपको अगर noun चेक करना है तो उसके सामने जाके बोलिए तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट, बस वहीं से आपका अगर वॉट का जवाब दे रहा है तो वो क्या बन जाएगा? noun बन जाएगा। अभी नेक्स्ट देखिए, अब नेक्स्ट देखिए आपके सामने लिखा हुआ है नेक्स्ट, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट इकोनॉमिक्स, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट लव, प्रेम जिसको बोलते हैं, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट इंटरेस्ट, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट टेलीविज़न, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट साइंस, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट लाइब्रेरी, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट नेचर, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट फैक्ट, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट प्रोडक्ट, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट आइडिया, बोले तो विचार, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट टेम्परेचर, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट इन्वेस्टमेंट. और आजकल अपन ज़्यादा इसको यूज भी बहुत करते हैं, बिजनेसमैन लोग इन्वेस्टमेंट का बहुत ज़्यादा यूज करते हैं। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट एरिया, क्षेत्रफल, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट सोसाइटी, बोले तो समाज। अब बताइए मेरे को ये सोसाइटी कोई पर्सन, प्लेस या थिंक है, लेकिन फिर भी क्या होता है, ये noun होता है। और ऐसे वर्ड्स का जो एक्सेप्शनल वर्ड्स होते हैं इनका एग्जाम में बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है और वहाँ पे हमें पहचानने में दिक्कत होती है। नेक्स्ट देखिए, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट एक्टिविटी, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट स्टोरी, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट इंडस्ट्री, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट मीडिया. बताओ तुम्हारा मीडिया, हमारा मीडिया होता है कि नहीं होता? तो यहाँ पे ये मीडिया भी क्या है? noun है। अपन जैसे जैसे इस कंसेप्ट को अब, अब मेरे हिसाब से आपके माइंड में ये कंसेप्ट सेट भी होने लगा होगा। आप धीरे धीरे जितना प्रैक्टिस करोगे आपको खुद को पता नहीं चलेगा कि हम noun की पहचान कितने आसान मेथड में सीख चुके हैं। नेक्स्ट देखिए, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट थिंक. अब देखिए मैं आपको एक बात बताऊँ कि थिंक होती है, एक थिंक होती है जो वर्ब भी होती है। अगर आप आईएनजी में लगाओगे तो उसमें बताओ थिंकिंग होता है कि नहीं होता, लेकिन यहाँ पे थिंक यहाँ की है, ये नाउन है। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट ओवन, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट कम्युनिटी, तुम्हारा पेन, तुम्हारी तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट सेफ्टी, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट क्वालिटी, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट डेवलपमेंट, बोलते हैं कि नहीं बोलते, इस एरिया का डेवलपमेंट, तुम्हारा डेवलपमेंट, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट लैंग्वेज, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट मैनेजमेंट, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट प्लेयर, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट वैरायटी, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट वीडियो, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट. यहाँ पे ये देखिए, अब तुम्हारा वोट तुम्हारा वीक नहीं होता, तुम्हारी वीक नहीं होती, तो ये वीक यहाँ पे देखिए नाउन नहीं है, ये वीक यहाँ पे क्या नहीं है, नाउन नहीं है। कैसे? तुम्हारा पेन तुम्हारी बुक से मैच नहीं हो रहा। लेकिन अगर अपन, मैंने एडजेक्टिव का कंसेप्ट बताया होगा आपको, तुम तुम गुड हो, तुम बैड हो, तुम कैसे हो, वीक हो, कमज़ोर हो। लेकिन यहाँ ये वीक अगर साप्ताहिक वाला हो तो यहाँ पे वीक तुम्हारा सप्ताह, हमारा सप्ताह नाउन हो सकता है। सॉरी, ये वीक क्या है, साप्ताहिक वाला है। अब देखिए नेक्स्ट देखिए, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट सिक्योरिटी, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट कंट्री, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट एग्जाम, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट मूवी. इनका अपन बहुत ज़्यादा यूज करते हैं। तुम्हारी मूवी हमारी मूवी होती है कि नहीं होती, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट ऑर्गेनाइजेशंस. बताओ ऑर्गेनाइजेशंस होता है कि नहीं होता, किसी कार्य का ऑर्गेनाइजेशन होता है, तो तुम्हारी ऑर्गेनाइजेशन। अब नेक्स्ट देखिए, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट इक्विपमेंट, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट फिजिक्स, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट एनालिसिस, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट पॉलिसी, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट सीरीज, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट थॉट, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट बेसिस, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट बॉयफ्रेंड, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट डायरेक्शन. जो भी वाट का जवाब दे रहा है वो सब क्या है, नाउन है। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट स्ट्रैटेजी, बोले तो रणनीति, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट टेक्नोलॉजी, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारी वॉट आर्मी, सेना जिसको बोलते हैं, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वॉट कैमरा, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वोट, फ्रीडम, स्वतंत्रता। अब देखिए फ्रीडम है, अगर फ्रीडम की जगह ये होता फ्री ही होता अकेला, तो बताओ फ्री noun होता है क्या? चेक करेंगे, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वोट, फ्री, ये फ्री noun नहीं होता है। लेकिन अगर आपने एडजेक्टिव की क्लास देखी है तो देखिए तुम गुड हो, तुम बैड हो, तुम कैसे हो, फ्री हो, तो ये फ्री यहाँ से क्या बन जाएगा, एडजेक्टिव बन जाएगा। तो एडजेक्टिव है, इस वजह से noun नहीं है, noun नहीं है। लेकिन ये कोई ज़रूरी नहीं कि एक noun भी एक एडजेक्टिव हो सकता है और एक एडजेक्टिव भी एक noun हो सकता है। वो सिर्फ कंसेप्ट पे डिपेंड करेगा कि वो तुम गुड हो तुम बैड हो का जवाब दे रहा है या फिर तुम्हारा पेन तुम्हारी बुक का जवाब दे रहा है। ऐसे नेक्स्ट देखिए, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वोट, एनवायरनमेंट, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वोट, पेपर, तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा वोट, चाइल्ड। यहाँ पे चाइल्ड भी क्या है, noun है। जैसा कि अपने कुछ स्लाइड्स के माध्यम से noun की पहचान करने की कोशिश की है। एक वीडियो के अंदर हमने noun की पहचान सीखी थी कि noun की पहचान कैसे करें। अब ये देखो, ये तरीका थोड़ा सा अलग है, इस वजह से अगर आप इसको फर्स्ट टाइम यूज करते हो, जब मैंने लास्ट फर्स्ट क्लास में पढ़ाया था तो उसमें आपको लगा होगा कि ये ऐसा कैसे पॉसिबल है कि तुम्हारा पेन तुम्हारी बुक से। लेकिन आज जैसे ही आप लोगों ने अपने आसपास के एग्जाम्स का एग्जाम्पल्स की प्रैक्टिस की होगी तो आपको थोड़ा सा अनुभव होने लगा होगा कि ये क्या है, सब क्या है, noun है। अब मेरा, मेरी आपको एक लास्ट यही एडवाइस है कि आप इसकी घर पे बैठे बैठे मैक्सिमम प्रैक्टिस कीजिए। मैक्सिमम प्रैक्टिस करोगे उससे क्या होगा, ये आपका लाइजन बन जाएगा, आपकी आदत बन जाएगी, फिर आप कभी भी noun को भूल नहीं पाओगे। और सबसे बड़ी बात क्या है, आप जहाँ भी निकलोगे, जिधर भी जाओगे, कहीं भी जाओ चाहे आप, आपको बताओ आसपास के एनवायरनमेंट में नाउन्स दिखेंगे कि नहीं दिखेंगे। जो भी वर्ड्स दिख रहे हैं, जो प्लेस दिख रहा है, जो भी आपको एनिमल दिखेगा, जो आप यूज करते हो वस्तुएं दिखेगी, जो आपकी ड्रेसेज हैं, कोड हैं, ये सब क्या है, noun है। बस इनको पहचानने की देरी है। तो तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, इस कंसेप्ट को ज़्यादा से ज़्यादा यूज कीजिए, खुद भी सीखिए और साथ में छोटे बच्चों को भी सिखाइए, उनको भी पता चलेगा कि noun की डेफिनेशन या फिर noun का यूज कैसे करते हैं। आज के लिए इतना ही। जय हिंद।